हेलो नमस्कार dear student, welcome to success career. आज की इस वीडियो में आप लोग देखने वाले हैं Railway भर्ती बोर्ड की तरफ से एक नया आर्डर जारी हुआ है भर्ती प्रक्रिया को लेकर। तो इस आर्डर को आपको ध्यानपूर्वक समझना होगा और नई भर्ती प्रक्रिया के बारे में आपको गौर से जानना होगा। आगे आने वाली जो भी Railway की वैकेंसी है इसी के थ्रू आपको आने वाला है, जो कि आपको ये नोटिस जारी जो किया है इसको समझने के बाद आप आगे आने वाली सभी भर्ती प्रक्रियाओं पे नजर रख पाएंगे कि Railway कैसे कैसे आप लोगों का भर्ती प्रक्रिया करने वाला है। चलिए तो हम इस नोटिफिकेशन को हम डिस्कस करते हैं। यदि आप भी रेल, Railway ALP technician का फॉर्म भरे हुए हैं तो इसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आप लोग डाउनलोड करने के लिए आप e book and previous year में आ जाएंगे। यहाँ पे आपको यहाँ पे रेलवे स्टडी मटेरियल मिलेगा। इस रेलवे स्टडी मटेरियल में मात्र आपको 49 रुपए में जो कि रेलवे ALP technician का 30 शिफ्ट का जो क्वेश्चन पेपर था 2018 में हुआ था, उन सभी जो कि 2250 क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे ऑल 30 शिफ्ट के। ये इंग्लिश हिंदी दोनों लैंग्वेज में है। ये ऑफिशियल पेपर आप लोग डाउनलोड कर पाएंगे जो कि टेक्नीशियन और ALP 2018 में पूछा गया था, तो इसे आप लोग जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा। तो चलिए एक बार इस नोटिस को हम लोग ऑफिशियली समझ लेते हैं। देखिए ये नोटिस जो जारी हुआ है नवीन गुलाटी के द्वारा, जो कि भारत सरकार रेल मंत्रालय रेलवे बोर्ड की तरफ से जारी हुआ है, जो कि रेल भवन नई Delhi, director general human resource government of India ministry of railway railway board, जो कि रेल भवन न्यू दिल्ली से जारी हुआ है। और ये लेटेस्ट न्यूज है 18 अप्रैल 2024 का ये न्यूज है। इसमें क्या बोला गया है, क्रू रिव्यू कैलेंडर। क्रू का मतलब जो है क्रमिक की जो रिव्यू है उसके लिए कैलेंडर जारी बोला था रेलवे बोर्ड ने कि हम हर साल कैलेंडर जारी करेंगे और जो भी वैकेंसी होगी उस पर हम रिक्रूटमेंट भर्ती प्रक्रिया को पूरी करेंगे, यानी कि हर साल Railway में आने वाली वैकेंसी को हम लोग निकालेंगे। तो उसी के रिगार्डिंग अब जो पहले निकला था हर छह महीने पे क्रू रिव्यू होना था, यानी कि कर्मियों द्वारा रिव्यू करके वैकेंसी निकाला जाना था। ठीक है, क्रू रिव्यू का मतलब होता है जो उसमें कर्मचारी वर्किंग कर रहे हैं और जो भी वैकेंट सीट रहती है उसका डाटा वो लोग अपलोड कर देंगे, तो railway recruitment बोर्ड उस वैकेंसी को, यानी कि जो भी वैकेंट सीट है, खाली स्थान है, उसको भरने के लिए नौकरी निकालेगी हर साल। तो ये कैलेंडर जारी किया गया था, सिर्फ 6 मंथ पे ये क्रू रिव्यू होने वाला था, लेकिन इसको बढ़ाकर बढ़ा दिया गया है। देखेंगे क्या बढ़ाया गया। देखिए ये डियर जनरल मैनेजर्स सब्जेक्ट में क्या है, annual RRB notification for running staff, यानी कि एनुअल जो आरआरबी नोटिफिकेशन है, railway recruitment बोर्ड की नोटिफिकेशन है फॉर रनिंग स्टाफ, जो कि रनिंग स्टाफ के लिए है, एंड कैलेंडर क्रू रिव्यू, और कैलेंडर जो क्रू रिव्यू उसके लिए। तो चलिए इसमें क्या नोटिफिकेशन है एक एक पॉइंट को हम लोग डिस्कस करते चलेंगे। सबसे पहले यहाँ पे देखेंगे railway railway board has approve conduct of crew review. Railway board ने अप्रूव किया था कंडक्ट कराने के लिए क्रू रिव्यू का, यानी कि क्रमिक दल की रिव्यू कंडक्ट कराने का अप्रूव किया हुआ था on annual basis as against the ऑन एन एनुअल बेसिस, यानी कि वार्षिक रूप से, वार्षिक के आधार पर ये क्रू रिव्यू होना है। As against the current instruction of six monthly review, जो करंट में इंस्ट्रक्शन आया था, जो नोटिस आया था, हर सिक्स महीने महीने में, हर छः महीने में रिव्यू होना था। अब ये रिव्यू हर साल होगा, ठीक है। यानी कि पहले जो आया था हर छः महीने में ये क्री रिव्यू करना था, यानी कि इतनी वैकेंसी वैकेंसी खाली है उसको O I R M S portal पे अपलोड करना था जो भी कार्मिक दल होते थे। लेकिन अब इसको हटाकर एक साल कर दिया गया है, छह महीने में, क्योंकि वैकेंसी आनी नहीं है तो इसलिए इसको बढ़ाकर एक साल कर दिया गया है। दिस हैज बीन डन बोला जा रहा है यहाँ पे देखिए, this has been done to align with annual calendar for recruitment by RRB. This has been done, यानी कि यह डन किया गया है, यह स्वीकार किया गया है एनुअल कैलेंडर जो कि आरआरबी द्वारा है। इन एबो कंटेक्स्ट, यही उपरोक्त कंटेक्स्ट के लिए following action are required at your end, यानी कि जो भी आरआरबी है ये एक्शन करेगी, ठीक है, अपने एंड से रिक्वायरमेंट जो भी निकलेगा वो अपने एंड से इसको सॉल्व करेगी। तो क्या क्या यहाँ पे एक्शन लेगी आरआरबी, ठीक है। हर एक साल में आपको कैलेंडर जारी होगा कि ग्रुप डी में, एलपी में, एनटीपीसी में, टेक्नीशियन में कितनी वैकेंसी आनी है, railway railway police force, sorry railway protection force में कितना वैकेंसी आई है। तो ये पॉइंट अगर आप लोग समझ रहे हैं ना तो आप लोग समझ जाएंगे कि कैसे वैकेंसी होने वाली है, ठीक है। तो इसको गौर से समझिएगा जो कि आपको बहुत ज्यादा हेल्प करेगा। पहला दिया है as crew review is the basis for anticipated running staff staff requirement, जो कि एक क्री रिव्यू होगी, कार्मिक दल के द्वारा रिव्यू होगा, किसके आधार पर, जो भी एंटिसिपेटेड रनिंग स्टाफ रिक्वायरमेंट है, यानी कि जो जैसे मान लीजिए कि अगर पूरे इंडिया में हमारे मान के चलिए कि पांच लाख अगर एएलपी की जरूरत है, असिस्टेंट लोको पायलट की जरूरत है, तो किस जोन में कितनी वैकेंसी खाली है, रनिंग स्टाफ कितना चाहिए। मान लीजिए कि पांच लाख है और इसमें से मान लीजिए कि साढ़े चार लाख रनिंग में है, यानी कि वर्क कर रहे हैं, और कितना हजार चाहिए, तो पचास हजार अगर यहाँ पे स्टाफ चाहिए एएलपी के लिए, तो वो वही बोल रहा है कि एंटिसिपेटेड रनिंग स्टाफ की रिक्वायरमेंट कितनी है, जितनी वैकेंसी होगी उसी पे क्री रिव्यू होगा, इसी के आधार पे यहाँ पे रिक्वायरमेंट आएगी, यानी कि वैकेंसी आएगी। It is imperative that is completed timely, जो कि आवश्यक रूप से क्या होगा, कंप्लीट कर लिया जाएगा समय से। जैसे मैंने अभी बताया आप लोगों को पचास हजार अगर लोको पायलट की जरूरत है, पचास सॉरी पांच लाख लो, यहाँ पे पांच लाख, थोड़ा मैं कलर यहाँ पे चेंज कर ले रहा हूँ थोड़ा, मान लीजिए पांच लाख यहाँ पे एलपी की जरूरत है और इसमें रिटायर हो गए हैं पचास हजार, तो ये पचास हजार हर साल आपको लेना ही पड़ेगा। क्यों? क्योंकि टाइमली ये रिक्वायरमेंट कंप्लीट हो, वैकेंसी खाली न रहे, हर साल ये जारी होगा। दूसरा यहाँ पे पॉइंट रखा गया है, assessment for running staff requirement shall be made immediately immediately, ठीक है, यानी कि जो असेसमेंट है, आकलन किया जाएगा कि रनिंग स्टाफ की कितनी रिक्वायरमेंट चाहिए, ये बहुत जल्दी यानी कि मेड इमीडिएटली यानी कि बहुत जल्द इसको बनाया जाएगा, रनिंग स्टाफ कितनी जरूरत है, ठीक है। And uploaded on OIRMS portal as and when the portal is open. जब भी पोर्टल ओपन होगा तो जो भी वहां की वर्किंग स्टाफ है ये अपलोड करेगा कि लोको पायलट का, ग्रुप डी का, एनटीपीसी का या आरपीएफ का कितनी वैकेंसी खाली है उस जोन में, उस डिवीजन में, ये OIRMS portal पे उनको तुरंत क्या करना होगा, अपलोड करना होगा कि आगे की वैकेंसी आएगी। आगे की इसका आकलन कैसे करेगा रेलवे बोर्ड, तो वो भी आगे इसमें बताया गया है। देखिए यहाँ पे पॉइंट समझते रहेगा। Following calendar should be adopted for crew review, और ये कैलेंडर एडाप्ट किया जाएगा क्री रिव्यू के लिए, यानी कि वैकेंसी आएगी। अब यहाँ पे क्री रिव्यू कैसे होगा, क्रू मतलब होता है जो कार्मिक दल है वो रिव्यू देगा कि हाँ यहाँ पे इतनी सीटें खाली है ग्रुप डी का, एनटीपीसी का, आरपीएफ का या अन्य एलपी का। देखिए अब इस चीज को यहाँ पे समझाया है, इसको गौर से समझेंगे, ये पॉइंट आपको समझने वाला है, तो आपका कंसंट्रेशन थोड़ा हाई होना चाहिए। देखिए दिया है for a particular year crew review should be initiated on 1st July and finalized by twenty twenty September of the preceding year। यानी कि जो आगे आने वाली ईयर में वैकेंसी आएगी ना, वो किसके क्री रिव्यू के हिसाब से आएगी, तो ये क्री रिव्यू कब होगा, यानी कि ये रिव्यू हर साल हर आरआरबी हर डिवीजन अपने OIRMS portal पे अपलोड करेगा। ये क्री रिव्यू फर्स्ट जुलाई से स्टार्ट होगा, इनिशिएटेड है, हाँ फर्स्ट जुलाई से स्टार्ट होगा और फाइनल कब तक ये कर देना है, 20 सितंबर तक, यानी कि जुलाई अगस्त सितंबर तीन महीने तीन महीने के अंदर ये क्री रिव्यू करके अपलोड करना होगा डाटा। और ये क्री रिव्यू कब से स्टार्ट हो जाएगा, तो प्रत्येक साल एक जुलाई को स्टार्ट होगा और ये 20 जुलाई को अपलोड, एकदम फाइनल अपलोड होना होना चाहिए 20 सितंबर तक। जैसे यहाँ पे दिखे दिया है for example crew review for 2026, देखिए ये एग्जाम्पल दिया है, यानी कि 2025 में भी वैकेंसी आएगी, तो यहाँ पे दो समझा दिया है कि अगर 2026 में क्या है, शुड बी इनिशिएटेड बाय 2026 की जो क्री रिव्यू है, यानी कि 2026 में जो वैकेंसी आएगी उसके लिए क्री रिव्यू कब से होगा, should be initiated by first July of 2025, यानी कि 2026 में जो क्री रिव्यू के द्वारा वैकेंसी आएगी ना उसके लिए पहले से ही स्टार्ट हो गया, यानी कि 1 जुलाई 2025 से ये क्री रिव्यू स्टार्ट हो जाएगा और असेसमेंट यानी आकलन करना स्टार्ट हो जाएगा कि कितनी वैकेंसी खाली है। अब finance concurrence and approval should be finalise by 20 September of 2025, यानी कि और ये फाइनलाइज कब हो जाएगा, तो ये फाइनलाइज हो जाएगा दो बीस सितंबर 2025 को, तभी जाके ये वैकेंसी कब आएगी, 2026 में आ पाएगी। अब यहाँ पे गौर से समझिए, मान लीजिए कि 2025 में आने वाली वैकेंसी है तो 2025 में तो जुलाई भी आ, क्या है पास आ गया है, तो जुलाई से सितंबर तक चलेगा, तो थोड़ा अभी इधर वैकेंसी भी है, इसको एग्जाम भी कंडक्ट कराना है, एएलपी का जो आया है, टेक्नीशियन का आया है, ठीक है, फिर उधर आपका रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स का आया है, आरपीएफ का है, तो इसको देखते हुए इस साल ये पहले ही किया जाएगा। देखिए देखिए हाउएवर यहाँ पे दिया है हाउएवर, जबकि फॉर the current year, यानी कि जो अभी करंट ईयर है, this exercise should be plan well, और इस साल ये एक्सरसाइज को अच्छे से प्लान किया जाएगा इन एडवांस, यानी कि अच्छे से एडवांस में इसको प्लान किया जाएगा, यानी कि ये 2025 में जो वैकेंसी आएगी वो कैसे आएगा, and should start in April 2024, यानी कि जो इस साल है ये अप्रैल 2024 से स्टार्ट हो जाएगा itself, and should be completed by July 2024, यानी कि जो क्री रिव्यू है 2025 में वैकेंसी आने वाला वो अप्रैल से शुरू होकर कब तक खत्म हो जाएगा, जुलाई 2024 तक खत्म हो जाएगा। और जो भी आकलन होगा कि कितनी कितनी सीटें कौन सी वैकेंसी में खाली है, उन सभी पे फिर से वैकेंसी आएगी, ठीक है। अब ये समझ में आ गया होगा। चौथा पॉइंट समझिए आप, crew review exercise should be compulsory done through crew review modulus of HRMS, यानी कि क्री रिव्यू जो एक्सरसाइज है ये कंपलसरी रूप से करना अनिवार्य है थ्रू क्री रिव्यू मॉड्यूल, जो कि क्री रिव्यू मॉड्यूल के द्वारा होगा, जो कि एचआरएमएस है, इनिशिएटेड बाय यूजर डिपार्टमेंट, जो यूजर डिपार्टमेंट है एचआरएमएस का, ये क्री रिव्यू को अपलोड करेंगे। As crew review exercise involves operating, electrical, personnel and account department, all may be suitable advice in this regard. जो क्री रिव्यू है ये कौन कौन लेगा, तो जो भी ऑपरेटिंग है, इलेक्ट्रिकल पर्सोनल है, अकाउंट डिपार्टमेंट है, ये सभी क्री रिव्यू को क्या करेंगे, करेंगे exercise and suitably advice this regard, और इसके रिगार्डिंग क्या करेंगे, एडवाइस देंगे, सलाह देंगे। पांचवा पॉइंट समझिएगा, optimise optimum utilization of crew link should be ensure during the annual crew review, यानी कि जो एनुअल यानी कि करंट जो रिव्यू है एनुअल के लिए वो इंश्योर कर दिया जाएगा और उसका लिंक ये लोग अपने आरआरबी पे अपलोड कर देंगे। तो यही नोटिस था, न्यू नोटिस यही था जो कि आपको समझना था। अगर आप इसको समझ लिए होंगे ना तो बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला है। अब एक प्रकार से समझिए कि हर साल एक जुलाई से स्टार्ट होगा क्री रिव्यू और ये हर साल एक जुलाई से 20 सितंबर तक फाइनल हो जाएगा और ये वैकेंसी अगले जो भी ईयर आएंगी उसमें वैकेंसी को रिलीज कर दी जाएगी, यानी कि वैकेंसी आ जाएगी। तो एक तरह से काफ़ी अच्छा हो गया है ये नोटिफिकेशन। उम्मीद है कि आप सब लोग समझ गए होंगे। तो रेलवे से रिलेटेड सभी इंफॉर्मेशन पाने के लिए यदि चैनल पे पहली बार होंगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में आप टेलीग्राम और WhatsApp Group को ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे।
किसी तरह की क्वेरी होगी तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा। साथ में आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं डायरेक्टली अपने कैरियर से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो तो। आज के लिए वीडियो में इतना ही। Thanks for watching this video guys, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय, जय हिंद।